नमस्कार दोस्तों, आप सभी का jyotish urja में बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि हम अपनी नेचर के बारे में, अपने स्वभाव के बारे में अपने अंगूठे से ही पता लगा सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि सिर्फ अंगूठा देखकर आप किस प्रकार से अपने हाथ का एनालिसिस कर पाएंगे और अपने स्वभाव के बारे में कई ऐसी जानकारियाँ प्राप्त कर पाएंगे जो आप पूरे हाथ से प्राप्त करते हैं, यहाँ पर आप सिर्फ अंगूठे से ही जान पाएंगे। अंगूठे से जानकारी के लिए मैंने पहले भी एक वीडियो को डाला है, अगर आप उसे देखना चाहते हैं तो उसका लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसमें भी बहुत अच्छी जानकारी है, अगर आप उसे देखेंगे तो आपको सारी वीडियो की क्लैरिटी हो जाएगी कि किस प्रकार से अंगूठे से हम अपने स्वभाव के बारे में, अपने नेचर के बारे में पता लगा सकते हैं। यहाँ ये सेकेंड वीडियो है, ये पार्ट टू आप कह सकते हैं। इसमें मैंने सिम्बल्स को भी क्लियर किया है कि किस प्रकार अगर अंगूठे के ऊपर कोई सिंबल बने हुए हों तो उससे हम किस प्रकार से जज कर सकते हैं। तो दोनों वीडियोस को अगर आप कंप्लीट देखेंगे तभी आपको कंप्लीट जानकारी होगी। चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं कि कौन से ऐसे रहस्य हमारे अंगूठे में छुपे हुए हैं। मेडिकल टर्म में अगर देखें, अगर चारों उंगलियां हाथ की किसी वजह से कट जाएं या उनको कोई नुकसान हो जाए तो व्यक्ति के मरने के चांसेस बहुत कम होते हैं। परंतु वहीं पर अगर अंगूठा कट जाए या उसको कोई नुकसान हो जाए तो व्यक्ति बहुत ही केसेस में देखा गया है कि अधिकतर केसेस में ये देखा गया है कि व्यक्ति मर जाता है। तो अंगूठे का जो रोल है वो हमारे हाथ में बहुत ज़्यादा है, क्योंकि अंगूठे का सीधा संबंध हमारे ब्रेन से है। तो चलिए जानते हैं कि हमारे अंगूठे के ऐसे कौन से सिंबल्स हैं जो हमारे स्वभाव के बारे में हमें बताते हैं। सबसे पहले अंगूठे के पहले पोर पर चलते हैं। अंगूठे के पहले पोर पर अगर तीन खड़ी रेखाएं होती हैं तो ये माना जाता है कि ऐसा व्यक्ति बहुत ही प्रबल इच्छा शक्ति का मालिक होगा, उसका दिमाग बहुत ज़्यादा तेज़ चलता होगा, उसको बहुत नॉलेज होगी, वो बहुत ही बुद्धिमान होगा। और दूसरी तरफ अगर इसी पर्व पर क्रॉस का चिन्ह बनता है तो ऐसे व्यक्ति बहुत अधिक खर्चीले होते हैं, ये लोग बहुत ज़्यादा व्यय करते हैं और व्यय करने के बाद जब इनका पैसा ख़त्म हो जाता है ये तो बहुत ज़्यादा परेशानियों का सामना करते हैं। इसलिए ऐसे व्यक्तियों को थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए, उन्हें खर्चा ज़्यादा नहीं करना चाहिए। और वहीं तीसरी बात, अगर इसी पर्व के ऊपर यानी कि अंगूठे के पहले पर्व के ऊपर आड़ी रेखाएं हों तो ये बहुत ही अच्छा सूचक मानी जाती हैं। ऐसे व्यक्तियों को महालक्ष्मी की विशेष कृपा प्राप्त होती है। ऐसे व्यक्तियों के पास धन बहुत होता है, उन्हें धन से कभी कोई परेशानी नहीं होती, उनको धन के लिए कभी भी स्ट्रगल नहीं करना पड़ता, उनकी हमेशा ही हर चीज़ में विजय होती है। तो यहाँ पर आड़ी रेखाओं का होना बहुत अच्छा माना जाता है। चौथी बात यहाँ पर यह है कि अगर अंगूठे के पहले पर्व के ऊपर कोई इसी प्रकार से ही सीधी रेखाएँ बनती हों, पहले हमने बात की थी आड़ी रेखाओं की, अब हम बात कर रहे हैं यहाँ पर सीधी और खड़ी रेखाओं की। यहाँ पर अगर सीधी और खड़ी रेखाएँ बनती हैं तो ऐसे व्यक्ति बहुत ऑनेस्ट होते हैं, बहुत ही इन पर भरोसा किया जा सकता है, बहुत विश्वास पात्र होते हैं। तो यहाँ पर खड़ी रेखाओं का होना भी बहुत अच्छा माना जाता है। ऐसे व्यक्तियों को बहुत ही ईमानदार माना जाता है। अगर ये जॉब में होते हैं तब भी ये बहुत ईमानदारी के साथ काम करते हैं और अगर ये बिजनेस करते हैं तब भी बहुत ईमानदारी के साथ काम करते हैं। तो इनकी ईमानदारी को लोग बहुत पसंद करते हैं, इसलिए इनका सोशल सर्कल भी बहुत अच्छा होता है। अगर अंगूठे का पहला पोर जो जिसे हम फर्स्ट फेलेंज बोलते हैं, अगर वो बहुत लंबा होता है तो ऐसा व्यक्ति बहुत ही अच्छी इच्छा शक्ति वाला होता है। ऐसे व्यक्ति की विल पावर बहुत स्ट्रांग होती है। ऐसा व्यक्ति किसी पर भी निर्भर नहीं रहता, वो बिल्कुल इंडिपेंडेंट नेचर का होता है, किसी पर डिपेंडेंट रहना उसे पसंद नहीं होता। वो अपनी विल पावर के साथ हर काम में सफलता हासिल करता है। उसको हर काम, हर मुश्किल काम को करने की उसमें शक्ति होती है। वो अपनी मजबूत विल पावर के साथ दुनिया को जीतने की शक्ति रखता है। तो यहाँ पर ये बहुत ही अच्छा साइन है। अगर किसी का पहला पोर अगर लंबा है तो उसके लिए ये बहुत अच्छी बात है। अब चलते हैं अंगूठे के दूसरे पोर की तरफ। अगर किसी भी व्यक्ति के अंगूठे का दूसरा पोर लंबा हो, पहले पोर से ज़्यादा लंबा हो तब भी ठीक है, अगर वो नॉर्मल कंडीशन में लंबा हो तब भी ऐसे व्यक्ति बहुत लॉजिकल होते हैं, उनकी तर्क शक्ति बहुत अच्छी होती है। ऐसे लोग बहुत तर्क के साथ बात करते हैं। उनकी तर्क शक्ति इतनी अच्छी होती है कि सामने वाले को अपनी हर बात से वो इन्फ्लुएंस कर देते हैं। उनकी इन्फ्लुएंशियल पावर बहुत ज़्यादा अच्छी होती है, उनका दिमाग काफ़ी तेज़ चलता है। अपनी बुद्धि के बल पर वो अपने सोशल सर्कल्स बहुत अच्छे बना लेते हैं, जिससे उनको बहुत फेम मिलता है, बहुत ख्याति मिलती है। इसलिए दूसरे पर्व का लंबा होना बहुत अच्छा माना जाता है। वहीं दूसरी तरफ अगर दूसरे पर्व के ऊपर कोई ट्रायंगल का साइन हो, कोई त्रिभुज का साइन हो, तो ये भी बहुत अच्छा माना जाता है। ऐसे व्यक्ति विज्ञान के क्षेत्र में भी काफ़ी आगे निकल जाते हैं, साइंस में वो बहुत तरक्की करते हैं। और वहीं दूसरे पर्व के ऊपर अगर कोई तीन खड़ी रेखाएँ हों तो ये और भी अच्छा माना जाता है। ये उसकी लॉजिकल पावर को बहुत बढ़ा देते हैं। ऐसे व्यक्तियों की तर्क शक्ति और भी बहुत अच्छी हो जाती है। इसे बहुत ही अच्छा साइन माना जाता है। अंगूठे को बहुत दृढ़ करने का ये एक सूचक है। और वहीं पर अगर दूसरी तरफ देखा जाए, अगर इसके ऊपर कोई आड़ी रेखाएँ बन जाएँ तो ये बहुत ही बुरा साइन माना जाता है। ऐसे व्यक्ति अच्छे नहीं माने जाते, ऐसे व्यक्ति समाज में अच्छा रुतबा नहीं रखते, उनको प्रसिद्धि नहीं मिलती और समाज में उन्हें बहुत अच्छा नहीं माना जाता। तो आड़ी रेखाओं का दूसरे पर्व के ऊपर होना बहुत बुरा माना जाता है। ये दूसरे पर्व को बहुत ही ख़राब कर देता है और ऐसे व्यक्तियों की लॉजिकल क्षमता बहुत कम हो जाती है। आगे है, अगर दूसरे पर्व के ऊपर जाली का निशान बनता हो, जिसे हम नेट साइन बोलते हैं और जिसे ग्रिल का साइन भी बोला जाता है, तो ऐसे व्यक्ति का कैरेक्टर ठीक नहीं होता। ऐसे व्यक्ति ऑनेस्ट नहीं होते, ईमानदार नहीं होते, वो अपने रिश्तों के प्रति भी ईमानदार नहीं माने जाते। तो यहाँ पर ग्रिल का होना बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। ऐसे व्यक्तियों पर विश्वास करना बहुत मुश्किल होता है। ऐसे व्यक्तियों से ज़्यादा दूरी बनाकर ही रखें तो बहुत बेहतर होता है।
आगे है, अगर दूसरे पर्व के ऊपर कोई सर्कल का निशान बनता है, जिस प्रकार से कोई गोल निशान हो, अगर ऐसा निशान दूसरे पर्व के ऊपर बनता है तो ऐसे व्यक्तियों की रीजनिंग पावर भी अच्छी होती है, तर्क शक्ति भी अच्छी होती है, परंतु उनमें एक बुरी बात होती है कि वो बहुत अधिक बोलते हैं, अपनी हर बात को बोलकर वो सिद्ध करना चाहते हैं, उसे मनवाना चाहते हैं, परंतु अपनी लॉजिकल रीजनिंग के कारण वो कई बार अपनी बातों को मनवा भी लेते हैं। परंतु ये एक बैड पॉइंट माना जा सकता है क्योंकि वो बहुत अधिक बोलकर अपनी बातों को मनवाने की कोशिश करते हैं। आगे है हमारा तीसरा पोर। अंगूठे का वैसे तो दो ही पोर माने जाते हैं, परंतु यहाँ पर हम अगर तीसरे पोर की बात करते हैं तो वो आता है वीनस का क्षेत्र। अगर हम वीनस के क्षेत्र की बात करें तो अंगूठे के बिल्कुल नीचे का भाग, जिसे उसका रूट बोला जाता है, जिसे उसकी जड़ बोला जाता है, वो शुक्र का क्षेत्र माना जाता है। और अगर ये क्षेत्र जो है वो अधिक लंबा आपको नज़र आता है तो ऐसे व्यक्ति बहुत अधिक कामुक होते हैं, उनमें सेक्सुअल क्वालिटीज़ बहुत ज़्यादा होती हैं। अधिक कामुकता के कारण ये लोग कई बार गलत स्टेप भी लेते हैं, तो इस क्षेत्र को इस प्रकार से लंबा होना अच्छा नहीं माना जाता। अगर वहीं पर ये अंगूठा छोटा हो, ये क्षेत्र छोटा हो, वीनस का क्षेत्र जिसे बोला जाता है, अगर वो अधिक छोटा और मोटा हो तो ऐसे व्यक्ति असभ्य होते हैं, दूसरों का निरादर करने वाले होते हैं, कई बार ये दूसरों को नुकसान भी पहुंचा सकते हैं अपनी असभ्य नीतियों के कारण। तो यहाँ पर इस छोटे क्षेत्र को भी बहुत अच्छा नहीं माना जाता। It means ये बैलेंस में होना बहुत ज़रूरी है, ना ये बहुत लंबा अच्छा माना जाता है और ना ही यहाँ पर अगर क्षेत्र छोटा है तो उसे अच्छा माना जाता है। यहाँ तक हमने की पोरों की बात कि अंगूठे के अगर पोर इस प्रकार के होते हैं तो उनका स्वभाव जो है, व्यक्तियों का जो स्वभाव है वो कैसा हो सकता है। अब बात करते हैं कि अगर अंगूठा जो है वो आपके हाथ की तुलना में अधिक लंबा दिखाई देता है, अधिक बड़ा दिखाई देता है और पूरा पुष्ट दिखाई देता है, तो ये अंगूठा जो है ये बहुत अच्छा माना जाता है। ऐसे व्यक्ति कलात्मक स्वभाव के भी होते हैं, परंतु ऐसे व्यक्ति अपने निर्णय बड़े अच्छे तरीके से ले पाते हैं। परंतु वहीं अगर अंगूठा पतला हो तो ऐसे व्यक्ति अपने स्वभाव के कारण अपने घर परिवार और समाज में बहुत सम्मान पाते हैं और इन लोगों की रिस्पेक्ट बहुत ज़्यादा होती है, इन लोगों को लोग बहुत पसंद करते हैं क्योंकि इनका स्वभाव जो होता है वो बहुत ही मिलनसार होता है और अपने स्वभाव के कारण ये लोगों का दिल जीत लेते हैं। जो सशक्त अंगूठे वाले लोग होते हैं वो इंडिपेंडेंट स्वभाव के होते हैं, इसलिए वो अपने निर्णयों को ऊपर रखने की कोशिश करते हैं, जिसकी वजह से लोग कई बार इन्हें पसंद नहीं करते, परंतु ये अपने लिए अपने फैसले करने के लिए बहुत अच्छे माने जाते हैं। अपने सेल्फ इंटरेस्ट की बात करने के लिए इन लोगों को हमेशा ऊपर रखा जाता है। जिन लोगों का अंगूठा दृढ़ होता है, आप अंगूठा देखकर ये बात कह सकते हैं कि ऐसा व्यक्ति अपने फैसले जीवन में खुद ले सकता है और जिसका अंगूठा पतला होगा उसकी नेचर डिपेंडेंट रहने की होगी, इसलिए वो अपने घर परिवार में और समाज में इज्जत ज़रूर पाता है। तो यहाँ पर दो तरह की चीज़ें हैं, अगर अंगूठा पतला है तो भी अच्छा माना जाता है घरेलू परिवार के लिए, अगर अंगूठा दृढ़ और बिल्कुल चौड़ा है, दृढ़ है, तो ऐसे अंगूठे को अगर हम देखें तो समाज के लिए बहुत अच्छा माना जाता है।
क्योंकि अगर आपने कुछ हटके निर्णय लेने हैं, कुछ समाज के लिए कुछ सोचना है, तो आपको एक स्वतंत्र नेचर का होना बहुत ज़रूरी है और इसके लिए आपका अंगूठा सुदृढ़ होना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पर हमने दो बातें देखी कि अगर अंगूठा अच्छा है, सुदृढ़ है, तो वो समाज के लिए अच्छा है और अगर आपका अंगूठा पतला है तो आप घर परिवार के लिए बहुत अच्छा कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, आज हमने बात की अंगूठे को लेकर के किस प्रकार से आप अपने अंगूठे को देखकर अपने स्वभाव के बारे में जान सकते हैं, दूसरों के स्वभाव के बारे में जान सकते हैं। अगर आप लोगों को ये जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साथ में इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि ऐसे ही वीडियोस को आप और देख सकें। नीचे एक नोटिफिकेशन बेल है, आप उसे भी ज़रूर प्रेस करें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल सके। धन्यवाद।